नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। आप हार्दिक को प्रणाम और हृदय से ओम शाम शनिश्चराय। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, आज के दाती gurumantra में आपका हृदय से स्वागत है। प्रिय मित्रों, शांति शब्दों का विषय नहीं है, शांति गोष्ठियों का विषय नहीं है और शांति विवाद और तर्क का विषय नहीं है, शांति अनुभव का विषय है। और ये शांति का अनुभव हमारे जीवन में अवश्य घटित होना चाहिए। बिना इस अनुभव के घटित हुए हम भटकते रहेंगे साथियों, और इस सुख से हम वंचित रह गए तो जीवन में वास्तविक संतुलन कभी नहीं आएगा। इसलिए जो शांति है ना, वो आपके जीवन में घटित जरूर होना चाहिए, उसका अनुभव चाहिए। और अनुभव के लिए सांसों की वीणा को सुनना बहुत जरूरी है, और यही गुरु महाराज जी का मार्ग है साथियों। ओम नमो नारायण। संपूर्ण राष्ट्र को शनि जयंती महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। श्री शनिधाम शनि तीर्थ हसोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान की दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिले। राष्ट्रवासियों, 6 जून को शनि जयंती महोत्सव है और 6 जून की पूर्व संध्या पर अद्भुत शनिदेव का अनुष्ठान करने जा रहा हूं, रुद्राभिषेक करने जा रहा हूं। राष्ट्रवासियों, आप इस रुद्राभिषेक में और, और शनि तेलाभिषेक में भाग लेना चाहते हैं तो नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबर पर संपर्क करके आप, आप अवश्य शनिदेव के इस अनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं। मित्रों, साथियों, 6 जून को शनि जयंती है और उसकी पूर्व संध्या यानी 5 जून 2024 रात्रि 12 बजे सैकड़ों हजारों संतों के साथ मैं प्रभु की महाआरती करूंगा। मैं राष्ट्र से निवेदन करता हूं कि इस आरती के दर्शन मात्र से आपका कल्याण होगा। पधारे शनिधाम और करिए इस आरती का दर्शन के आपका कल्याण होगा। नमो नारायण। आज की दाती gurumantra में बात करते हैं 30 मई 2024 के राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की सप्तमी, विक्रम संवत 2081, ज्येष्ठ मास की 17 प्रविष्टि, सप्तम उन्नीस सौ छियालीस, ज्येष्ठ 9, तदनुसार गुरुवार 30 मई 2024। सूर्योदयकालीन तिथि सप्तमी है। तिथि का जो समाप्ति काल है वो सुबह ग्यारह बजकर तैतालीस मिनट, अगली तिथि अष्टमी होगी। सूर्योदयकालीन योग वैधृति योग है। योग का जो समाप्ति काल है वो शाम आठ बजकर तिरपन मिनट, अगला योग विष्कंभ होगा। सूर्यकालीन करण भवकरण, करण का समाप्ति काल सुबह ग्यारह बजकर तैतालीस मिनट, अगला करण बालव होगा। और सूर्यकालीन नक्षत्र धनिष्ठा नक्षत्र है, नक्षत्र स्वामी मंगलदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो सुबह सात बजकर इकतीस मिनट, अगला नक्षत्र शतभिषा होगा और नक्षत्र स्वामी राहुदेव है। यानी मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में चंद्रदेव का संचरण है। चंद्रदेव कुंभ राशि में है।
बारह राशियों पर इन नक्षत्रों का क्या प्रभाव रहेगा, आपकी राशिफल की चर्चा करूंगा, लेकिन उससे पहले आज की ग्रह योगायोग। प्रातःकालीन लगन वृषभ लगन है। वृषभ राशि में सूर्यदेव, बृहस्पति देव और शुक्रदेव है। कुंभ राशि में चंद्रदेव और शनिदेव, मीन राशि में मंगलदेव और राहुदेव, मेष राशि में बुधदेव और कन्या राशि में केतु देव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 30 मई 2024 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट, अवधि छियालीस मिनट है। अभिजीत मुहूर्त कितना रहेगा? तो छियालीस मिनट रहेगा। और ये छियालीस मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त में करें, और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को अति प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। दोपहर बारह बजकर उन्नीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर तीन मिनट तक लाभ का चौगड़िया रहेगा। दोपहर दो बजकर तीन मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर छियालीस मिनट तक अमृत का चौगड़िया रहेगा। शाम पांच बजकर तीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर चौदह मिनट तक शुभ का चौगड़िया रहेगा। आज का जो राहुकाल है वो दोपहर डेढ़ बजे लेकर तीन बजे तक। राहुकाल दिन शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ये सलाह मेरी और मर्जी आप। यात्रा दक्षिण दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करो, मेरी ओर से कोई बंधन नहीं है, क्योंकि यात्रा के अति आधुनिक साधन है। हाँ, जब आप आज के दिन यात्रा के लिए घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम दक्षिण दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाएंगे, कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। मित्रों, लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी, तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ, गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूं। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूं। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि 8 बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, 30 मई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 30 मई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये उपाय पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं खुद करें। आज प्रातःकाल नित्य क्रम से स्नान उपरांत सर्वप्रथम तुलसी मैया के आगे शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं। शुद्ध आसन पे बैठे, 3 माला या 5 माला ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र की जाप करें। तत्पश्चात 1.25 किलो या श्रद्धानुसार चने की दाल पीले कपड़े के साथ गरीब निर्धन किसी व्यक्ति को दान में दे। दान देने के बाद एक पका हुआ पपीता छील कर गाय को अपने हाथ से खिला दीजिएगा। कष्ट परेशानियां दुखों से छुटकारा मिलेगा। मित्रों, यदि 30 मई आपका जन्मदिन है तो बारहमुखी रुद्राक्ष भी धारण करना आपके लिए बड़ा शुभ और बड़ा ही अनुकूल रहेगा। ये उपाय आपके लिए बड़े कारगर है। रुद्राक्ष धारण करने के बाद जो उपाय मैंने बताया, ये उपाय हर गुरुवार को करें और पूरे साल भर करें। कष्ट परेशानियां दुखों से छुटकारा मिटेगा। ये अद्भुत उपाय है, करके देखें, आपके कष्ट मिटेंगे और आपकी परेशानियों का निवारण। और अब मैं बात करूंगा आज के दाती gurumantra में आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। और सबसे पहले मैं बात करूंगा मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए 11वें भाव में चंद्रदेव का संचरण है और 11वें भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। सितारों की चाल अनुकूल है, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, व्यवसाय विस्तार के अवसर मिलेंगे, नए आयाम स्थापित होंगे, धन लाभ और सुख के साधन बढ़ेंगे और परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। आप युवा और विद्यार्थी हैं, आप बेरोजगार तो रोजगार प्राप्त होगा, आप नौकरी में तो मनोनुकूल स्थान परिवर्तन, इंक्रीमेंट की और प्रमोशन की संभावना है। शिक्षा के क्षेत्र पर सफलता मिलेगी, सामाजिक सेवाओं का अवसर मिलेगा और परिवार की स्थिति अनुकूल रहेगी। क्या करें? रुके हुए कार्य को अपनों के साथ पूरा करें। क्या ना करें? कार्य क्षेत्र में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक 4, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में 75% लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। ओम नारायणाय सुरसिंहाय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नंबर 9 बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचर करें। ग्रहगोचर की अनुकूल दृष्टि होने से शुभ फलों की प्राप्ति होगी, मान सम्मान बढ़ेगा, कानूनी परेशान से मुक्ति मिलेगी, कानूनी मसले हल होंगे, कर्जे से छुटकारा मिलेगा। व्यापार में धन वृद्धि का और ज्ञान और विज्ञान में रुचि बढ़ेगी और ननिहाल का सुख और सहयोग प्राप्त होगा। क्या करें? श्रम के निर्णय को थोड़ा सा आज महत्व दीजिएगा। क्या ना करें, किसी के साथ धोखा ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। वृषभ राशि वालों, ओम गोपालाय उत्तर ध्वजाय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि। नवम भाव में चंद्रदेव और नवम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। नक्षत्र गणना कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज को लेकर लाभ, सफलता और खुशी का संकेत देगी। लेखन में, साहित्य में, संगीत में, हर क्षेत्र में प्रोत्साहन मिलेगा और बुजुर्गों के सहयोग से पारिवारिक समस्याओं का समाधान ढूंढने में समर्थ होंगे। संतान की सफलता से प्रसन्नता होगी, लेकिन कार्य क्षेत्र पर धैर्य और संयम का परिचय दे और बुजुर्गों की सलाह से काम करेंगे तो आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। खर्चों पर नियंत्रण रखें। वरिष्ठ अधिकारियों की सराहना और सहयोग की प्राप्ति आज युवाओं को होगी। आशावादी और सकारात्मक सोच का लाभ मिलेगा। मनोबल उत्तम बना रहेगा। आपके कार्य कौशल और कार्य क्षमता की, आपकी गुणवत्ता का विकास होगा और आपकी छवि में सुधार होगा। क्या करें आज कार्य संपन्न करने के लिए सरकारी नियमों का पालन बहुत जरूरी। क्या ना करें, यात्रा में लापरवाही ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पास पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। मिथुन राशि वालों, ओम क्लीं कृष्णाय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा आज आपके लिए। नमो नारायण। और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले ज्योतिष के अद्भुत अलौकिक सूत्र है ये, जो बहुत प्रभावशाली है। जातक की जो जन्म कुंडली है, जो बारह बॉक्स है, बारह भाव है, इसमें लगन सबसे बड़ा महत्वपूर्ण है। लग्नेश बलवान हो और भाग्य स्थान में विराजमान हो, या फिर चतुर्थ और दसम भाव के स्वामी एक साथ जन्म कुंडली में दूसरे, चतुर्थ, पंचम और नवम भाव में हो, अथवा सूर्य तीसरे भाव में और बृहस्पति पंचम भाव में हो, चंद्रमा नवम भाव में हो, सूर्य लाभ भाव में हो या फिर उच्च का हो, ऐसा मैंने देखा कि मिथुन लगन में होगा। साथ ही साथ सूर्य के साथ अगर राहु हो तो ये अद्भुत श्रेष्ठ योग माना गया है। ऐसे जातक का धनकोष उत्तरोत्तर वृद्धि करेगा, बैंक बैलेंस में कभी कमी नहीं होगी और महालक्ष्मी का अद्भुत आशीर्वाद मिलेगा। ओम नमो नारायण। बात करते हैं अब कर्क राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव है और अष्टम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। ग्रह गोचर प्रतिकूल परेशानी और कष्ट का संकेत दे रहे हैं। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार को लेकर आज सावधानी अपेक्षित है। वाणी पर संयम रखें, अग्रेशन नहीं करें, व्यर्थ के वाद विवादों को तूल न दें और सरकारी मामलों में लापरवाही। आज व्यर्थ के वाद विवाद से बचने का प्रयास करें। कार्यों में अनावश्यक बाधा है, प्रतिरोध का सामना करना पड़ेगा। धन का अपव्यय है और पारिवारिक मनमुटाव से मानसिक और शारीरिक तनाव।
युवा और विद्यार्थियों के लिए सोशल सर्कल में अपने विचारों को संयम से प्रकट करना होगा। स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। वाहन प्रयोग में सावधानी बरतें और अनैतिक कार्यों से बचकर रहें, अन्यथा परेशानी है। क्या करें? कानून के दायरे में रहकर कार्य करें। क्या ना करें? व्यर्थ का अग्रेशन, क्रोध और गुस्सा नहीं करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में केवल 40% लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, ओम हिरण्यगर्भाय अव्यक्त रूपेण नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं सिंह राशि। चंद्रदेव सप्तम भाव में, सप्तम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। ग्रह गोचर की शुभ दृष्टि, नौकरी में उन्नति तथा स्थानांतर का लाभ मिलेगा। व्यापार में धन वृद्धि, मान सम्मान की प्राप्ति, ऋण और रोग से छुटकारा, जीवन साथी का पूर्ण सहयोग और दाम्पत्य संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी और विवाह संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी। भौतिक सुख साधन बढ़ेंगे। युवाओं को कंपटीशन में सफलता मिलेगी। नौकरी के अच्छे योग, देश विदेशी शुभ समाचारों के साथ साथ शिक्षा में उत्तम अवसर मिलेगा। क्या करें? रुके हुए कार्य को पूर्ण करने का प्रयास करें। क्या ना करें? कार्यों में बेवजह फेरबदल ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग ऑरेंज। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, ओम क्लीम ब्रह्मणि जगद्धाराय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कन्या राशि। चंद्रदेव छठे भाव में और छठे भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण कर ग्रह गोचर की अनुकूलता से साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। साहसिक कार्यों में विशेष सफलता मिलेगी। अधिकारी वर्ग का सहयोग मिलेगा। समाज में मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। मातृपक्ष से मेलजोल बढ़ेगा। शुभ समाचार प्राप्त होने से घर परिवार में खुशियों का वातावरण, आज अतिथि सत्कार का अवसर मिलेगा। विद्यार्थियों और युवाओं के सफलता के अच्छे संकेत, मेहनत के अच्छे फल मिलेंगे। उच्च शिक्षा ग्रहण करने वाले छात्रों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा और कामकाज और कारोबार में लाभ और सफलता का भी अवसर है। क्या करें? प्रयास बढ़ाना बहुत जरूरी, सफलताओं के लिए प्रयास बहुत जरूरी, थोड़ा सा और सकारात्मक प्रयास रखें। क्या ना करें? वाणी और व्यवहार से किसी को कष्ट नहीं पहुंचे। शुभ अंक पांच, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। कन्या राशि वाले, ओम नमः प्री पीताम्बराय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। बात करते हैं तुला राशि। पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचर करें। गोचर इस बात का संकेत दे रहे हैं, मेहनत परिश्रम संघर्ष के बाद सफलता के उत्तम अवसर, मतलब लाभ मिलेंगे, काम बनेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, धन संबंधी मसले होंगे। कब होंगे? तो मेहनत परिश्रम और संघर्ष के बाद। लेकिन आज खर्चों में अधिकता रहेगी, लेकिन मेहनत परिश्रम संघर्ष से चाहे वो कारोबार हो चाहे परिवार हो, सामाजिक जिम्मेदारियों को पूरा करना भी अवश्य, और मेहनत करेंगे तो पूरी हो जाएगी। आज यात्रा संपन्न होगी, यात्रा से कुछ लाभ है, लेकिन यात्रा में सावधानी भी है।
और घर परिवार में मांगलिक कार्य भी संपन्न होंगे। युवा यदि किसी जॉब या इंटरव्यू देने की सोच रहे हैं तो आज स्थितियां बड़ी अनुकूल है। कैरियर का रास्ता अच्छा नजर आ रहा है और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता। क्या करें? कार्य, कार्य सफलता के लिए समझौता करें। क्या ना करें? गुप्त रूप से कोई कार्य और सौदा ना करें। शुभ रंग दो, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ कर सकेंगे। तुला राशि वालों, ओम तत्व निरंजनाय तारक रामाय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरित समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत। चिंताओं से मुक्ति पाना है आज कष्ट। मन बढ़ा किम करते विमूढ़, क्या करूँ और क्या नहीं करूँ, ये अवस्था रहेगी। परिवार का साथ नहीं मिलेगा, परिवार में व्यर्थ का क्लेश रहेगा, तर्क वृत्त विवाद है और आज पारिवारिक कलह की वजह से कामकाज पर भी प्रतिकूल असर पड़ेगा। कर व्यवसाय में हानि, रकम डूब सकती है, तथाकथित अपनों से धोखा मिल सकता है, तनाव है और स्वास्थ्य भी प्रभावित होगा। लापरवाही नहीं करिएगा। वाणी में असंयम नहीं होना चाहिए, कार्य बिगड़े। गुप्त संबंध आज आपको परेशान रहे और स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। क्या करें? बुजुर्गों की सलाह पर ध्यान दें और उनकी सलाह से काम करें। क्या ना करें? जोखिम के काम में हाथ न डालें। शुभ रंग चार, शुभ रंग लाल। भाग्य आपके पक्ष में तीस परसेंट ही लाभ का संकेत है। वृश्चिक राशि वालों, ओम नारायणाय सुरसिंहाय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनुराशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव, मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचरित ग्रह गोचर शुभ फलदायी है। घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा, शुभ आकांक्षाओं की पूर्ति होगी, मित्रों और स्वजनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा, निजी कार्य संपन्न होंगे, कार्य व्यवसाय की स्थिति उत्तम रहेगी और धन लाभ होगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए कामकाज, कारोबार, नौकरी के हिसाब से मनोनुकूल सफलता, विवाह संबंधी परेशानी से मुक्ति, नौकरी में आगे बढ़ने का मौका और शिक्षा के क्षेत्र में उन्नति मिलेगी। क्या करें? सरकारी क्षेत्र में थोड़ी सी मेहनत और परिश्रम को बढ़ाइएगा। क्या ना करें? आर्थिक क्षेत्र में हानि न होने दें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पचासी परसेंट लाभ कर सकेंगे धनराशि। ओम श्री देवी की कृष्णाय ऊर्ध्व शताय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, लेकिन उससे पहले आज का एक सुंदर उपाय। बहुत से लोग कहते हैं साहब हमारे घर में पारिवारिक समस्या बहुत रहती है, क्या करें? पारिवारिक वातावरण सुकून भरा रहे, तर्क विवाद लड़ाई झगड़े से मुक्ति रहे, इसके लिए हर रोज सूर्य उदय से पूर्व और सूर्यास्त के बाद अपने घर में गूगल का धूप करिएगा। और सुबह सुबह नित्य कर्म स्नान उपरांत अपने इष्ट देव के सामने शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और सफेद सुगंधित पुष्प अर्पित करना भी उत्तम रहेगा। ये नियम बना दीजिए, इस उपाय से आपके घर में सुख शांति रहेगी। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव मंगलदेव राहुदेव के नक्षत्र में संचर करें। गोचर इस बात का संकेत है कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, समाज और परिवार में संतुलन बनाने के लिए वाणी पर संयम रखना बहुत जरूरी। संवाद करते समय सम्मानजनक शब्दों का प्रयोग आपको सफलता में चार चांद लगे। धन मिलेगा, समाज में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, मन की उलझन असमंजस दूर होगी। कब? जब आप मीठा बोले।
लेकिन आज लेन देन के कार्य में थोड़ी सी सावधानी पड़े। लेकिन आपकी वाणी की अनुकूलता से सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा और कुछ लाभदायक परिस्थितियां भी बनी, लेकिन फिर भी सावधानी अपेक्षित है स्वास्थ्य को लेकर। सरकारी और गैर सरकारी बैंकिंग, मैनेजमेंट, काउंसलिंग, इस क्षेत्र में यदि युवा कार्यरत है तो लाभ के संकेत है। विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें? वाणी और व्यवहार को अनुकूल बनाएं। क्या ना करें? अपनों की समस्या को अनदेखा ना करें। शुभ रंग नौ, शुभ रंग भूरा। भाग्य आपके जीवन साठ परसेंट लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। ओम श्री वत्सलाय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय उत्तम है, भाग्य साथ देगा। चल अचल संपत्ति के व्यवसाय में लाभ होगा, नौकरी में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, मनोनुकूल स्थानांतरण का और यात्रा में सफलता मिलेगी। स्वजनों के मेलजोल से मन में प्रसन्नता रहेगी। युवाओं को नौकरी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, आपकी कार्य क्षमता में बढ़ोतरी होगी, उच्च शिक्षा में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। विद्यार्थी शिक्षा और कैरियर को लेकर, युवाओं को कामकाज को लेकर हर क्षेत्र में उत्तम अवसर और लाभ के संकेत है। क्या करें? शत्रु से भी मित्रवत व्यवहार करें। क्या ना करें? पारिवारिक जिम्मेदारियां ना भूलें। शुभ रंग चार, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके अस्सी परसेंट लाभ का संकेत कुंभ राशि वालों। ओम श्री उपेंद्राय अच्युताय नमः, इस बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। बात करते हैं मीन राशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव और बारहवें भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचरण। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि आज सावधानी अपेक्षित है, चाहे कामकाज हो, चाहे कारोबार हो, चाहे नौकरी, चाहे स्वास्थ्य, चाहे परिवार। आज शत्रु हानि पहुंचाने का प्रयास करेगा। किसी पर भी अधिक भरोसा किया तो नुकसान होगा। अपनी योजनाओं के प्रति सतर्क रहें, जीवन साथी के साथ तकरार नहीं करें और कानूनी मामलों में लापरवाही नहीं करें और वाहन सावधानी से चलाएं। आप युवा और विद्यार्थी हैं, आज माता पिता की आज्ञाओं का अवहेलना करना मुसीबत का संकेत है। माता पिता की आज्ञाओं का पालन करें। घर में कलह का वातावरण नहीं हो, समझौतावादी नीति अपनाएं और तथाकथित दोस्तों से सावधान रहे, कोई धोखा कर सकता है। क्या करें? माता की आज्ञा, माता के साथ बैठे, उनकी सलाह को माने और काम करेंगे तो कष्ट कम आएगा। क्या ना करें? आज स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। शुभ रंग सात, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में केवल 35% लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। ओम क्लीम उद्घृताय उद्धारणे नमः, इस बीज मंत्र का जाप करेंगे कष्ट परेशानी और दुखों में कमी आएगी। नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शकन उपनयन गदगर आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो मानो आपकी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण।
राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।